अशोक के पेड़ के सीड जो होते हैं, उससे हमने ये plants ग्रो किए हैं। सितंबर, अक्टूबर के महीने में हमने सीड कलेक्ट किए थे और उसके बाद उन सीड्स को ट्रे, जो प्लास्टिक की ट्रे मैंने कई बार अपनी वीडियोस, वीडियो में दिखाई है कि नर्सरी हम जो ट्रे यूज़ करते हैं, उनको हमने सत्तर परसेंट गार्डन की मिट्टी और तीस परसेंट मैनुअल गोट मिलाकर उन ट्रे को भरा था और उनमें सीड को लगा दिया। डेढ़ महीने के बाद, डेढ़ से दो महीने के बाद वो ग्रोइंग होने के बाद उनको हमने ट्रे में से निकालने के बाद पॉली बैग में शिफ्ट किया था। पॉली बैग की शिफ्टिंग आप देख रहे होंगे किस प्रकार से हुई है। और ये हमने ट्रे में अभी कलम गुलाब की कलम तैयार कर रखी है। इनको हम पॉली बैग में शिफ्ट करेंगे। उस वीडियो को मैं आपके सामने लेकर आऊँगी कि हम पॉली बैग में, ट्रे में से पॉली बैग में किस प्रकार से कटिंग को शिफ्ट करते हैं। अशोक के पेड़ सीड से भी तैयार किए जा सकते हैं और कलम से भी तैयार किए जा सकते हैं। कलम नॉर्मली जैसे कि आप किसी भी अशोक की टहनी को काट लो और 45 डिग्री के कोण पर काटने के बाद इंटरनोड से इंटरनोड से आप 45 डिग्री के इंटरनोड से नीचे 45 डिग्री कटर को लेकर काटने पर और उसको मोम या फिर रूट बिन के द्वारा तैयार करने के बाद किसी भी ट्रे में रिपोर्ट कर दो।